ना पोहा ना उपमा, आज हम बनाएंगे पोहे से एक दम unique, tasty और बहुत healthy नाष्टा, इस नाष्टे को आप रोज बनाना पसंद करेंगे, इसके लिए हम लेंगे हापर दो कप पोहा, अब पोहे को हम दो से तीन बार पाने से अच्छे से दो लेंगे, जिससे इसमें जितनी भ गड़ते हुए हमें पोहे को धो लेना है, अब इसमें से सारा पाने निकाल देंगे और पांच मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही रहने देंगे, पांच मिनट के बाद पोहा एकदम soft हो गया है, तो इसे हम अच्छे से mash करेंगे और इसका एक डो लगा लेंगे, तो अच्छे से तो सुजिया मैदा भी ले सकते हैं, अब कुछ मसाले लेंगे जिस में लिया है, फ़ टी स्पून जीरा, फ़ टी स्पून करश किवी काली मिर्च, एक बारे कट्यू हरी मिर्च, एक इंच अदर के टुकडे को ग्रेट करके लिए हैं, और एक बारे कट्यू लाल मिर्च है, 5-6 करी पत्ता और ये 2 टेबर स्पून है ग्रेट कियावा कोकोनेट, आप चाहें तो कोकोनेट का पाउडर भी ले सकते हैं या कोकोनेट को स्किप भी कर सकते हैं, अब लेंगे यहाँ पर 1-8 टी स्पून बेकिंग सोडा, 1-4 टी स्पून नमक और 1 टेबर स्पून लेंगे दही, तो ये दही थोड़ा सा खटा है, अब सभी इंग्रेटेंट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, तो ये देखे हमने सबको मिक्स कर लिया है और ये डोके जैसे लगया है, आतों कि थोड़ा सा ओयल लगा लें, जिससे ही हाथ के चिपके नहीं, अब इसमें से हम छोटी-छोटी बोल्स बना लेंगे, तो यहाँ पर हम निल्बू के साइज से थोड़ी-छोटी बोल बनाएंगी, जिससे इन्हें स्टीम होने में करम टाइम लगेगा, तो ये देखे, इस तरीके से हमें बोल बनानी है, बोल बनाने के बाद इसे हम बीच में से प्रेस कर और ये देखे, इसमें खड़ा बन गिया है, इसे ये चारो तरब से अच्छे से स्ट्रीम होगा, ये सारे बॉल्स हम इसे तरीके से तयार कर लेंगे, अब चलते हैं गैस के तरब, और गैस पर एक कडाई में पानी करम होने के लिए रखा था, पानी तेज करम हो चुगा है, हम इने हाई फ्लेम पर स्टीम को खौने देंगे, अब तक ये बॉल्स स्टीम होती है, हम एक अड़ाई में लेंगे, वन टीबल स्पून ओइल, जैसे ही गरम होगा, इसमें वन टीबल स्पून सरसो के दाने, वन टीबल स्पून लेंगे उड़त दाल, वन टेबल स्पून सफेद तिल, 5-6 करी पत्ता और 2 टेबल स्पून लेंगे ग्रश कियावा पीनट तो इन सब के साथ हम एक रिवी तयार करेंगे जिसे ये नाश्ता और भी ज्यादा टेस्टी बन जाएगा लो फ्लेम पर इस सब को चलाएंगे जिसे पीनट भी अच्छे से फ्राई हो कड़ाई का कवर हटा दे और इन्हें ठंडा होने दे अब यह थोड़ी से चिपकी हुई है जैसे यह ठंडी होगी इन्हें आप आसाने से निकाल सकते हैं यह हम साइड में रखेंगे और प्याश को फ्राई कर लेंगे और यहाँ पर हम लेंगे ग्रेट की हुई अध्रक स् यह तो टमाटर को ग्रेट करके भी ले सकते हैं, अब हमें टमाटर को तब तक पकाना है जब तक यह ओयर रिलिस नहीं करें, अब लेंगे 1.5 टीश्पून कश्मिरे लाल मिश पाउडर, स्वादो नुसार, लाल मिर्ची पाउडर, 1.4 टीश्पून लेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, इन सभी मसालों को भी टमाटर के साथ त्रोस्ट कर लेंगे, खड़ाई को दो मिनट के लिए कवर करके रखेंगे, जिसे टमाटर ओयर रिलिस कर दे, दो मिनट के बाद इस ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करें, और यह जो त्यार की हुई बोल्स हैं, इन्हें हम इस ग्रेवी में डाल देंगे, और एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, ताकि सारा जो मसाला है वो इन बोल्स पर अच्छे से चीपक जाए, अगर आपको यह मसाला थोड़ा सा ड्राई लगे, आप इसमें एक से द कमेटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं, तो लास्ट में हम इससे गार्निश करेंगे हरे धनी के साथ, तो कैसे लेगी आपको यह रेसेपी मुझे कमेट करके जरूर से बताएगा, और भी ऐसे नाच्छे की रेसेपी देखना चाहते हैं, प्लेस फॉलो करें और ज्याद से ज़्यादा शेयर कीजेगा, थेंक्स फो बोजिंग